नमस्कार, स्वागत है। आप देख रहे हैं Doctor Saheb, मैं हूं विजय कृष्ण और आज हमारे साथ मौजूद हैं Dr. Awanish Kumar. Doctor Saheb Patna के जाने माने Gastroenterologist हैं। तो आज Doctor Saheb से पेट से संबंधित बीमारियों के बारे में चर्चा करेंगे। Doctor Saheb, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल पर।
Thank you.
Doctor Saheb से जानने की कोशिश करेंगे, एक गैस पेट, लोगों के पेट में गैस एक आम समस्या बनती जा रही है, तो इसमें कई बार गैस पब्लिकली लोग गैस पास कर देते हैं या इस तरह के लोग मतलब फील करते हैं जो मुझे हो गया, तो इसके पीछे के कॉजेज़ क्या क्या हैं?
जी। जी।
तो ये मतलब गैस का संबंध जो पेट कहते हैं, पेट का संबंध हृदय से भी है और दिमाग से भी है, लेकिन गैस की समस्या ऐसी बढ़ रही है लोगों में, खाना खाने के पहले, खाना खाने के बाद, तो इस इसकी मतलब क्या क्या लक्षण है, क्या क्या बीमारियां इनसे आगे हो सकती हैं?
जी। जी। देखिए अ, सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा कि गैस एक बहुत ही आम समस्या हो गई है आजकल। अ, गैस कई लक्षणों को लोग गैस के रूप में बोलते हैं कि उन्हें गैस हो गई है। एक्चुअली उनको कई अलग बीमारियों के भी लक्षण होते हैं जिनको वो गैस बोलते हैं। सबसे पहली बात होती है कि आपका रहन-सहन कैसा है, आपका खान-पान कैसा है। तो खान-पान जो होता है अ, अगर आप बहुत हेवी डाइट लेते हैं, बहुत ज़्यादा ऑयली फूड खाते हैं, बहुत ज़्यादा मीठी चीज़ें खाते हैं, स्वीट्स जिसको हम लोग बोलते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स का सेवन करते हैं, जंक फूड जो होती है, अगर इन चीज़ों का आप ज़्यादा सेवन करते हैं तो आपको गैस की समस्या होने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है। एक होता है गैस जिसको हम लोग बोलते हैं जनरल लैंग्वेज में गैस पास करना, वो एक बर्पिंग होता है जिसे हम लोग बोलते हैं कि डकार आता है। दूसरा होता है विंड पास करना जो यूजुअली लैट्रिन के रास्ते से होता है। तो दोनों तरह के गैस जो होते हैं वो यूजुअली खान पान से रिलेटेड प्रॉब्लम्स की वजह से होती है। इसके अलावा भी गैस के कई प्रकार होते हैं, जैसे कई लोग बहुत ज़ोर ज़ोर से आवाज़ लेके गैस पास करते हैं, आवाज़ निकालते हैं गैस निकालते समय। इस तरह की गैस की समस्या जो होती है यूजुअली मानसिक तौर पे होती है, इसको एरोफेजिया बोलते हैं। एरोफेजिया का मतलब होता है वो डकार लेते नहीं है, बेसिकली गैस को खा जाते हैं अंदर की तरफ और वही फिर बार बार निकालते हैं उसको। तो ये एक मानसिक समस्या है जिसको हम लोग मेडिकल लैंग्वेज में एरोफेजिया कहते हैं। दूसरी समस्या होती है, कई बार हार्ट की समस्या को भी लोग गैस की समस्या के तौर पे देखते हैं। कई लोगों को चेस्ट पेन होना शुरू होता है तो उसको भी वो लोग बोलते हैं कि उनको गैस की वजह से चेस्ट में पेन हो रहा है। कई लोगों को हेडेक होता है, उसको बोलते हैं कि गैस की वजह से हेडेक होता है। कई लोगों की समस्या होती है कि वो कहीं भी दबाते हैं तो उनको गैस निकलती है। तो ये सब भी एक समस्या है जो अलग-अलग तरह की बीमारियों से रिलेटेड होती है।
हाँ Doctor Saheb, अभी फ़िलहाल हम लोग सिर्फ गैस और डकार पे ही चर्चा करते हैं, इसको आगे ले जाते हैं।
जी जी जी, ठीक है,
तो क्या क्या खाएं और क्या क्या ना खाएं, मतलब इसमें आप दर्शकों को क्या सलाह देंगे, क्योंकि दूर दराज से भी हमारे दर्शक जुड़ते हैं, सिटी पटना हर जगह से दर्शक जुड़ते हैं।
बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
और ये एक आपको पता है गांव देहात से लेकर शहर में एक आम समस्या है, खान पान ठीक रहता नहीं है लोगों का, तो ऐसे में वो क्या करें जिनसे ये डकार और गैस पासिंग की समस्या से वो निजात पा सके?
जी।
देखिए, आजकल सबसे बड़ी समस्या है हमारी भाग दौड़ की ज़िंदगी, जिसमें हम लोग अपने शरीर को संभालने के लिए ही टाइम नहीं निकाल पाते हैं। हम अपने काम में इतने बिजी हैं, हम अपने लाइफस्टाइल में इतने वर्क की वजह से इतना ज़्यादा व्यस्त हैं कि हमारे पास अपने शरीर पर ध्यान देने का, अपने खान पान पर ध्यान देने का वक्त नहीं है। आमतौर पर जो हमारा खाने का रूटीन होना चाहिए वो होना चाहिए कि ब्रेकफास्ट हेवी हो, फिर हमारा लंच जो है वो थोड़ा सा मीडियम साइज़ का हो और डिनर जो हो वो सबसे लाइट होना चाहिए। और ख़ासकर डिनर के बारे में मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप रात में खाना खा रहे हैं तो सोने से कम से कम तीन चार घंटे पहले ज़रूर खाना खाएं। उसके बाद का टाइम ज़रूर दें तीन चार घंटे का, कि ताकि आपका शरीर उस खाने को तुरंत पचाने का टाइम मिल पाए उसको। और उसके बाद अगर आप जब सोने जाते हैं तो बेसिकली जहाँ हमारा शरीर का पोस्चर होता है सोते समय, वो ऐसा होता है कि हम वो फूड पाइप की तरफ खाना बाहर की तरफ आता है। अगर आप खाने के बाद तुरंत लेट जाते हैं तो फूड पाइप के थ्रू वो खाना ऊपर की तरफ चढ़ता है, उससे एसिडिटी की समस्या बढ़ती है, छाती में जलन की समस्या बढ़ती है, सारी चीज़ें आती हैं। तो ये तो हो गई कि हमें किस तरह से खाना चाहिए, रूटीन क्या होना चाहिए। दूसरा, क्या खाना चाहिए, अगर उस पर बात करें तो हमारा सबसे पहले जो नोटिस होना चाहिए कि वो जंक फूड हम ना खाएं। जंक फूड जो मा, मार्केट से आ, मिलता है, हेवी फैट डाइट होती है, हाई फैट डाइट होती है, जैसे बर्गर हो गया, पिज़्ज़ा हो गया, कोल्ड ड्रिंक हो गए, ये सारी चीज़ें आप अवॉइड करें, जितना पॉसिबल हो उसको अवॉइड करना चाहिए। तीसरी चीज़ होती है कि अपने खाने में हाई फाइबर डाइट को इंक्लूड करें। जितना रेशेदार खाना खाएंगे उतना आपका पेट स्वस्थ रहेगा। जितना हाई फाइबर डाइट का मतलब होता है जैसे छिलके वाले फल हो गए, सब्जियां हो गई, हरी पत्तेदार सब्जियां हो गई, बीए वाले चीज़ हो गए, वो सारी चीज़ें आप जितना ज़्यादा लेंगे, हरा चना हो गया, अंकुरित मूंग हो गया, ये सारी चीज़ें आप जितनी ज़्यादा लेंगे उतना ज़्यादा आपका पेट हेल्दी रहेगा। आपकी आ, कई लोगों को कॉन्स्टिपेशन की समस्या होती है, वो उससे भी वो निजात पाएंगे, गैस की समस्या से भी निजात पाएंगे।
हाँ Doctor Saheb ये बताएं, अगर ये सब करने के बावजूद अगर गैस की समस्या रहती है तो आम आम जनता भी क्या करते हैं, बाजार गए गैस की दवा ले ली, एंटोसिड, पेंटोसिड, बहुत सारे पेंटॉप डी, कई सारे दवा हैं, तो इन दवाओं का क्या असर पड़ता है जो बिना डॉक्टर के सलाह के लोग रोज भी हैबिट में बना लिया है जो दवा खाना ही खाना है, तो इनको कैसे आप सलाह देंगे जो ना खाएं या खाएं तो डॉक्टर से सलाह कैसे लें?
जी बिल्कुल। हम्म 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 हम्म। बिल्कुल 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 बिल्कुल। देखिए, ये जो सारी जो ओवर द काउंटर मेडिसिन हैं, आजकल जो गैस की दवाइयाँ होती हैं, ओवर द काउंटर का मेडिसिन के लिए आपको प्रिस्क्रिप्शन की ज़रूरत नहीं होती है। आप गए किसी से भी गैस की दवाई मांग ली, दवा दुकानदार ने आपको गैस की दवा दे दी, आपने खा लिया। लेकिन ये एक लिमिट तक ठीक है। अगर आप उसको रेगुलर हैबिट में ले आएंगे कि आपको डेली गैस की दवा की ज़रूरत पड़ रही है और आप डेली खाए जा रहे हैं, कई लोग सालों तक खाते रहते हैं, उससे उनकी कई तरह की परेशानियां होती हैं। सबसे पहला उनकी हड्डियों की कमजोरी होने का, क्योंकि एसिड सप्रेशन अगर लॉन्ग टर्म तक रहे, गैस का बनने का समस्या कम हो जाता है, लेकिन उससे एसिड का प्रोडक्शन भी कम हो जाता है। अगर एसिड प्रोडक्शन कम हो जाता है तो खाना पचाने की प्रॉब्लम आने शुरू हो जाती है। खाना पचाने का प्रॉब्लम से फिर कैल्शियम की कमी, विटामिन डी की कमी, उससे हड्डियों की कमजोरी, वो सारी चीज़ें एक साथ आनी शुरू होती हैं। इसके साथ साथ ये भी देखा गया है कि लंबे समय तक अगर कोई गैस की गोली खाते रहता है तो उसकी किडनी पर भी असर पड़ता है। दूसरा, तीसरा चीज़ होता है, कई बार ये अगर लंबे समय तक खाते रहें तो उससे ये भी देखा गया है कि कैंसर की समस्या होने का भी संभावना रहता है, कोलोन कैंसर स्पेशली। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान देनी होती हैं। कई लोग होते हैं जिनको कई और तरह की मेडिसिन चल रही होती हैं, जैसे बीपी की, शुगर की, हार्ट की दवाइयाँ, उनके साथ अगर वो गैस की गोली रेगुलर तौर पे खाते रहेंगे तो फिर वो दवाइयाँ, उन दवाइयों का असर कम होना शुरू हो जाता है। तो ये भी एक बार ध्यान देने की ज़रूरत है।
Doctor Saheb ये भी बताएं, जो अभी खुद अपने मन से लोग सोडा वाटर या पाउच में जो इनो टाइप बहुत सारे चीज़ आ गए हैं, तो डकार या गैस है कुछ लिया और ठीक कर लिया अपने आप को, तो ये कितना हार्मफुल है?
जी। देखिए, इनो और या कोई भी ऐसी दवाई जो आपका ये गैस के लिए यूज की जाती है, वो आमतौर पे लोग भी बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करते, ऑफ एंड ऑन ही यूज करते हैं। तो वो एक तरह से डिफरवेसेंट होता है, इफरवेसेंट डिफरवेसेंट होती हैं। इनका मतलब होता है ये फ्रॉथ बनाते हैं जो गैस को और एसिड को सप्रेस कर देते हैं। तो इनका यूज भी अगर लॉन्ग टर्म तक बिना किसी डॉक्टर की सलाह के किया जाए तो फिर वो भी नुकसानदेह है। ऑब्वियसली जिस तरह से हम लोग गैस की दवा का नुकसान देखते हैं उसी तरह से इनका भी नुकसान है। कोशिश यही करना चाहिए कि अगर ज़रूरत पड़े, ये सब एस ओ एस दवाइयाँ हैं, एस ओ एस का मतलब जब ज़रूरत पड़े तब, अगर ज़रूरत पड़े तब खाइए, अगर ज़रूरत नहीं है या फिर अगर आपको रेगुलर ज़रूरत पड़ रही है तब तो डेफिनेटली आपको अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए, उनकी सलाह के बिना इसको ना खाएं।
हाँ हाँ, Doctor Saheb अभी बता रहे थे गैस और डकार की समस्या से आप परेशान हैं तो ये ये चीज़ करेंगे, जैसे आप खाने को खाने में फाइबर डाइट लें और जंक फूड से परहेज़ करें, कोल्ड ड्रिंक्स ना लें, और अगर दवा इसके बावजूद भी आप परेशान हैं तो डॉक्टर की सलाह से ही दवा लें। इस एपिसोड में फ़िलहाल इतना ही। अगले एपिसोड में आपसे फिर से मुलाकात होगी। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल Doctor Saheb को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें। आप हमें फेसबुक पेज पर भी फॉलो और लाइक कर सकते हैं। धन्यवाद।